हालेलुया। आज हम सब परमेश्वर से मिलने आए हैं। हालेलुया। कलीसिया एक ऐसा, एक ऐसी जगह, एक ऐसी देह है जहां परमेश्वर का वादा है कि वो हमसे मिलेगा। आमीन। कलीसिया उसकी देह है और परमेश्वर चाहता है कि हम कलीसिया में उसके अंग बनकर रहें, तभी हम उस देह को महसूस कर पाएंगे। अगर आप अंग बनकर नहीं रहेंगे तो आप महसूस नहीं कर पाएंगे उसकी विचारों को, उसकी बढ़ोतरी को, उसकी शक्ति को, उसके सामर्थ्य को। Praise the Lord. जब तक आप जुड़े नहीं होंगे, आमीन, तब तक आपका पालन पोषण नहीं होगा। शरीर के संग जुड़े हैं तो आज आपका हाथ भी बढ़ रहा है, आपका पैर भी बढ़ रहा है, आपका दिमाग भी बढ़ रहा है। Praise the Lord. अपना हाथ शरीर से अलग रख के देखिए, आपका हाथ में कोई भी एहसास नहीं होगा, जैसे एक मृत है, मरी हुई चीज है। तो कलीसिया उसकी देह है और हमें परमेश्वर ने उसके अंग बनाकर इस कलीसिया में रखना चाहता है। Praise the Lord. इसलिए हमारा मकसद यह होना चाहिए कलीसिया आने का कि हम उसके अंग बन जाएं। हम उसके अंग जब तक बने रहेंगे हमारा पालन पोषण होता रहेगा। आज का जो विषय परमेश्वर ने मेरे मन में डाला है वो है प्रार्थना। हम सब लोग प्रार्थना करते हैं, लेकिन क्या आपका संबंध परमेश्वर से है? क्या आप परमेश्वर के मन की बात जानते हैं? क्या आप परमेश्वर की योजनाओं को जानते हैं? क्या आप परमेश्वर के प्रेम को महसूस करते हैं? हालेलुया। प्रार्थना एक ऐसा सामर्थ है, प्रार्थना एक ऐसी, ऐसा शस्त्र है जो हमें परमेश्वर से करीब लाता है, परमेश्वर से मिलवाता है, परमेश्वर का बनाता है। आमीन।
आज मैं आपको प्रार्थना के बारे में बताऊंगा। प्रार्थना जब तक हम करते रहेंगे, याद रखिए, आप परीक्षा में नहीं पड़ेंगे। अपने पड़ोसी से बोलिए कि जब तक तू प्रार्थना करता रहेगा परीक्षा में नहीं पड़ेगा। बोलिए। यस। आपका पड़ोसी अगर नहीं सुन रहा है तो उसको हिलाकर सुनाइए कि भैया जब तक तू प्रार्थना करता रहेगा परीक्षा में नहीं पड़ेगा। क्या आप चाहते हैं कि आप परीक्षा में पड़ें? क्या आप चाहते हैं कि आप कलेश की रोटी खाएं, दुख में जीवन बिताएं, एक निराशा और डर आपके जीवन में काम करता रहे, कल क्या होने वाला है इस बात को सोच सोचकर आपको रात को नींद ना आए? क्या आप चाहते हैं? क्योंकि अगर ऐसा हो रहा है आपके जीवन में कि आप कल को, कल के भविष्य को सोचकर प्रॉब्लम में आते हैं, आपकी नींद उड़ जाती है, आप रात को सो नहीं सकते, बिला वजह आपको गुस्सा आता है अपने बच्चे पर, अपने पत्नी पर, अपने पति पर, चिड़चिड़े हो गए हैं आप, आपका विश्वास ही नहीं रहा कि कल क्या होगा, मायूस हो गए, निराश हो गए। अगर ऐसा है तो आप परीक्षा में हैं। अगर ऐसा है तो आप परीक्षा में हैं। अगर आपको मसीह होने के बाद यह महसूस होता है कि मेरा कोई नहीं है तो आप परीक्षा में हैं। क्योंकि मेरी Bible मुझे बताती है कि जैसे ही यीशु मसीह ने मुझ पर कृपा की, मुझे चुना, मेरे पिता का हाथ मेरे सर पर है। पिता से आपका संबंध कैसा है? पिता से रिश्ता कैसा है? Bible हमें बताती है यीशु मसीह स्वर्ग से जमीन पर आए हमें पिता से मिलवाने के लिए, हमें पिता से जोड़ने के लिए। आमीन। क्या मैं जुड़ा हूं? और पिता से कौन जोड़ता है? हमारी प्रार्थनाएं। ध्यान दीजिए, कोई बात नहीं करेगा प्लीज। प्रार्थना क्या है? प्रार्थना कैसे करनी चाहिए? प्रार्थना क्यों करनी चाहिए? प्रार्थना किस चीज के लिए करनी चाहिए? प्रार्थना कब करनी चाहिए?
आज इन सारे सवालों का जवाब मैं आपको दूंगा। उससे पहले हम एक वचन पढ़ेंगे, मत्ती 26 का 41, मैथ्यू 26:41। जोर से पढ़िए बेटा।
जागते रहो और प्रार्थना करते रहो।
जागते रहो, 40 से पढ़िए, 40 से। यहां पर देखिए गतसमनी का माहौल है। ये गतसमनी है जहां पर यीशु मसीह प्रार्थना करने के लिए आए थे और यीशु मसीह ने अपने चेलों को पास में रखा कि तुम यहां बैठो, मैं प्रार्थना करके आ रहा हूं। और जब वो प्रार्थना करके मुड़े तो उन्होंने 40 से पढ़ा, 40 से पढ़ो, चाल-, 40 से।
फिर उसने चेलों के पास आकर उन्हें सोते पाया और पतरस से कहा, क्या तुम मेरे साथ एक घड़ी भी न जग-, जाग सके?
हाँ
जागते रहो और प्रार्थना करते रहो कि तुम परीक्षा में ना पड़ो।
हाँ,
आत्मा तो तैयार है परंतु शरीर दुर्बल है।
जागते रहो और प्रार्थना करते रहो कि तुम परीक्षा में ना पड़ो। हेलो, अभी अभी यीशु मसीह क्या करके आ रहे थे? हेलो, यीशु मसीह ने क्या किया अभी? कितनी बार की? कितनी बार प्रार्थना की यीशु मसीह ने? यहां पर नहीं बोल रहा है कोई, आपको नहीं पता? 3 बार। आप लोगों को इतना नहीं पता? इतने सालों से आप कितनी बार की यीशु मसीह ने प्रार्थना? क्या उनकी प्रार्थना सुनी गई? कौन बोला यस? क्या उनकी प्रार्थना सुनी गई? उन्होंने परमेश्वर से क्या मांगा कि पिता परमेश्वर ये प्याला मेरे सामने से हट जाए, लेकिन मेरी नहीं तेरी इच्छा पूरी हो। कितनी बार प्रार्थना की? 3 बार। उनकी प्रार्थना सुनी गई? नहीं। लेकिन क्या वो परीक्षा में पड़े? नहीं। आमीन। ध्यान दीजिए, मैं आपको जो समझाना चाहता हूं, यीशु मसीह प्रार्थना कर रहे थे। सवाल ये नहीं है कि आपकी प्रार्थना सुनी जा रही है कि नहीं सुनी जा रही है। सवाल ये नहीं कि आप जब प्रार्थना कर रहे हैं तो आपकी इच्छाएं पूरी हो रही हैं कि नहीं हो रही हैं। मैं आज आपको क्या बताना चाहता हूं, जब आप प्रार्थना करते हैं, जब आप प्रार्थना में निरंतर रहते हैं, तो आप परीक्षा में नहीं पड़ेंगे। चेलों ने क्या किया? क्या बोलता है यीशु मसीह? जागते रहो, प्रार्थना करो कि तुम परीक्षा में ना पड़ो। चेलों ने प्रार्थना नहीं की, वो परीक्षा में पड़े? कोई नहीं बोलेगा। परीक्षा में पड़े? हाँ। यीशु मसीह उनके पास्टर थे, उनके टीचर थे। पतरस ने यीशु मसीह का इनकार कर दिया।
क्यों? क्योंकि प्रार्थना नहीं की। हम मसीह का सबसे बड़ा हथियार, हम मसीह का सबसे बड़ा और पहला काम है प्रार्थना, और लगातार प्रार्थना। हम सबसे बड़ी गलती करते हैं, सुबह उठ के प्रार्थना की, बस चले गए और सोचते कि हमने जरूरत पूरी कर दी। नहीं, मैं आपको पहले भी बोल चुका हूं, लगातार प्रार्थना करिए और कम से कम चार बार दिन में प्रार्थना करिए। आप हर दो घंटे के बाद कुछ खाते हैं आप, भूख लगती है, कभी बिस्किट, कभी समोसा, कभी कचौड़ी खाते हैं ना, किसके लिए? शरीर के लिए। प्रार्थना के लिए समय निकालते हैं? अब आप कहेंगे मेरे पास समय नहीं है, बहुत बिजी हूं मैं, तो खाते कैसे हैं? खाने के लिए कैसे समय निकल जाता है? अगर आप चाहते हैं कि परीक्षा में ना पढ़ें, हर दो घंटे के बाद प्रार्थना करिए, पंद्रह मिनट प्रार्थना करिए, लेकिन प्रार्थना करिए। आपका प्रार्थना का मकसद है कि आप कनेक्ट रहें, परमेश्वर के संग मेरा कनेक्शन रहे। मैं, मेरा जो अभी आपका मोबाइल है, तेरे पास है, मेरा जो, हमारा जो मोबाइल है, इमीडिएट जैसे कनेक्शन टूटता है हम हड़बड़ा जाते हैं, अरे यार आपका कनेक्शन है, वाईफाई है आपके पास, अरे मेरा नहीं आ रहा यार, आपका आ रहा है। इमीडिएट आप रिएक्ट करते हैं कि यार कनेक्शन टूट गया है। हेलो, कभी आप इतने उतावले हुए हैं कि परमेश्वर के संग मेरा कनेक्शन है? कभी आप चेक करते हैं, जैसे अपने फोन को चेक करते हैं हर दो मिनट के बाद, हाँ वाईफाई है। आप चेक करते हैं कि पिता से मेरा कनेक्शन बना हुआ है? प्रार्थना है जो आपके कनेक्शन को पूरा करता है। यीशु मसीह प्रार्थना कर रहे थे, हालेलुया। यीशु मसीह निराश नहीं हुए, उनकी बात नहीं सुनी परमेश्वर ने, लेकिन परमेश्वर ने चिन्ह दिया, उनको स्वर्गदूत ने सामर्थ्य दिया। Praise the Lord. जब आप प्रार्थना करते रहते हैं, परमेश्वर का सामर्थ्य आपके जीवन में बहता है। आप मायूस हो जाते हैं कि आपकी प्रार्थना नहीं सुनी। मेरा दस हजार रुपये पगार है और मैं पंद्रह हजार मांग रहा हूं और मैं एक महीने से प्रार्थना कर रहा हूं, परमेश्वर मेरी नहीं सुन रहा है। आप मायूस हो जाते हैं।
आमीन। आप मायूस क्यों होते हैं? क्योंकि आप पंद्रह हजार के लिए प्रार्थना कर रहे हैं। आप यह प्रार्थना नहीं कर रहे कि परमेश्वर तेरी इच्छा मेरे जीवन में पूरी हो। मुझे नहीं चाहिए पंद्रह हजार, तू दस हजार दे रहा है, दस हजार दे, लेकिन मैं चाहता हूं कि दस हजार इतने सामर्थी हो कि मेरे घर में भी जो आए वो भी खाए और मैं भी खाऊं और खाना बच जाए। मुझे नहीं चाहिए पंद्रह हजार, मुझे नहीं चाहिए चालीस हजार, मुझे नहीं चाहिए लाख रुपया। मैं चाहता हूं कि तेरा सामर्थ्य मेरे जीवन में पूरा हो, तेरा सामर्थ्य को मैं देख सकूं। Praise the Lord. आप क्यों परीक्षा में आ रहे हैं? क्योंकि आप वो चीज मांग रहे हैं जिसकी अहमियत नहीं है। आप भूल जाते हैं हम एक मसीह हैं। इसलिए यीशु मसीह ने क्या कहा सिक्सटी, अ, ट्वेंटी सिक्स में फोर्टी वन कि जागते रहो, प्रार्थना करते रहो, क्योंकि शरीर तो, आत्मा तो तैयार है, शरीर दुर्बल है।
आ, आत्मा तो तैयार है परंतु शरीर दुर्बल है।
आत्मा तो तैयार है परंतु शरीर दुर्बल है। क्यों शरीर दुर्बल है? क्योंकि आप शरीर के लिए प्रार्थना कर रहे हैं, इसलिए आप सेटिस्फाई नहीं हो पा रहे हैं। आप सेटिस्फाई नहीं हो रहे हैं। आज आपको पंद्रह मिल रहा है, आप सेटिस्फाई नहीं है। कल आपको बीस मिलेगा तब भी आप सेटिस्फाई नहीं है। आपको पचास मिलेगा तब भी आप सेटिस्फाई नहीं है। आप सेटिस्फाई नहीं है क्योंकि आपको आत्मा की शक्ति का पता नहीं है। आपको एहसास नहीं है कि आत्मा का बल क्या है। जिस दिन आत्मा के लिए आप जीना शुरू कर देंगे, जिस दिन आत्मिक जीवन आप जीना शुरू कर देंगे, उस दिन आप उसकी शक्ति को महसूस करेंगे। इसलिए वो कह रहा है जागते रहो, जागो, अपने जीवन में जागो। क्योंकि हम सोते सोते, हम दिन में भी सोते हैं, दिन में भी सोते हैं, हम चलते चलते सोते हैं, सो रहे हैं आप। मैं पहले जू बीच में रहता था, जू बीच के पास हमारा फ्लैट है, वहां रहता था मैं। कभी वॉक कर लिए करने के लिए जाता था तो सुबह हमारे पत्थर हैं वहां पर, लड़के लड़कियां बैठे होते थे, एक पत्थर पर एक जोड़ा, दूसरे पत्थर पर दूसरा जोड़ा, सुबह छह बजे। और मुझे बड़ा अचंभा होता था कि ये क्या बात करते होंगे यार।
सुबह सुबह बैठे हुए हैं ये, मतलब इनकी बात क्या होगी? मैंने आज तक सस्पेंस है। अबे तू कितनी तारीफ कर लेगा यार, उसका तुझे नाम भी पता है, सब कुछ पता है, चांद सितारे भी तूने दिखा दिए होंगे अब तक, कितनी तारीफ कर लेगा तू? और वो लड़की भी इतनी भूखी है कि हाँ साहब तारीफ, झूठी तारीफ किए जाओ, चांद सितारे तोड़ के लाऊंगा, हाँ जी, वो एक पत्थर वहां से तोड़ के नहीं ला सकता है। क्यों? क्योंकि वो सोए हुए हैं, क्योंकि वो लोग सोए हुए हैं, वो जाग नहीं रहे, वो समझते यही जीवन है और हमेशा ये पत्थर हमारे संग रहेगा और हमेशा हम यूं ही बैठे रहेंगे। पता चलता है दो दिन के बाद उसके पिता को पता लगा, उसके भाई को पता चला, इनकी नौकरी चली गई, लड़की ने मांगे पैसे, इसने पैसे नहीं दिया, रिश्ता टूट गया, खत्म। फिर आंखें खुलेगी, अरे ये क्या हो गया, हम सोए हुए हैं, हम काम कर रहे हैं, धंधा कर रहे हैं साहब, आज यहां से लाना पैसा, आज वहां से लाना है, लगे हुए हैं, हम काम में लगे हुए हैं और हम सोच रहे हैं बस यही जीवन है, क्योंकि हम सोए हुए हैं। उसने कहा जागो, नींद से जागो। आप सोच रहे हैं बीस पच्चीस हजार रुपए यहां से कमा रहा हूं, बस यही मेरा जीवन, यही चलता रहे। हेलो, आप सोए हुए हैं, जागिए। परमेश्वर आपको जगाना चाहता है। परमेश्वर ने अपने इकलौते पुत्र को धरती पर आपके लिए भेजा ताकि आप जागें। आवाज कम करो, ताकि आप जागें। Praise the Lord. और जब तक आप सोए हुए हैं तब तक आप प्रार्थना नहीं कर सकते। आप सोए हुए हैं इसलिए आप प्रार्थना किसके लिए कर रहे हैं? अपनी नींद के लिए, कि मेरी नींद आती रहे, ये खुमारी बस रहे, ये स्वप्न मैं देखता रहूं, क्योंकि आप सोए हुए हैं। आपके अंदर बोझ नहीं आ रहा। आप भूल चुके हैं कि आप किस लिए चुने गए हैं। आपको महसूस ही नहीं हो रहा है कि मेरा जीवन किसके लिए है। आप उस बलिदान को भूल गए जो यीशु मसीह ने आपके लिए दिया था, क्योंकि आप सोए हुए हैं। Praise the Lord. Hello, जागो, यीशु कहता है जागो और प्रार्थना करते रहो। प्रार्थना ही हमें परमेश्वर से जोड़ती है। प्रार्थना और कुछ नहीं। हालेलुया। यीशु मसीह निराश नहीं हुए, उनकी प्रार्थना सुनी नहीं गई। Praise the Lord. तीन बार उन्होंने प्रार्थना की गतसमनी में कि पिता परमेश्वर ये प्याला मुझसे हट जाए, लेकिन फिर भी तेरी इच्छा, मेरी इच्छा नहीं, तेरी इच्छा पूरी हो। उन्होंने तीन बार प्रार्थना की, उनकी प्रार्थना नहीं सुनी, वो अपने लक्ष्य में लग गए। लेकिन चेले जिन्होंने प्रार्थना नहीं की, वो यीशु मसीह को जानते थे, उन्होंने यीशु मसीह का इनकार किया कि हम नहीं जानते यीशु मसीह कौन है। परीक्षा में पड़े। Praise the Lord. जब आप प्रार्थना नहीं करते हैं तो आप वो करते हैं जो आपको नहीं करना चाहिए। चेले ऊपरी कोठरी में जाकर छुप गए, जो कि परमेश्वर ने नहीं बताया था। छुपे, डर के छुप गए कि कहीं महायाजक और उसके सैनिक हमें ढूंढ ना लें। सैनिकों का मकसद था, चेलों का मकसद था कि वो जाकर उस गुफा के सामने जहां पर यीशु मसीह की लाश पड़ी थी, देह पड़ी थी, वहां पर जाकर रहें, स्तुति करें, आराधना करें, बताएं कि यीशु मसीह संडे को जिंदा होने वाला है। जैसे मरियम मगदलीनी, सलोमी और मरियम गई थी, क्योंकि सोए हुए थे, प्रार्थना नहीं कर रहे थे, इसलिए परीक्षा में पड़े। हम समझते हैं कि प्रार्थना को इतना समय क्यों दिया जाए। अरे यार कोई और काम कर लेंगे ना यार, अरे कितना प्रार्थना करेगा भाई तू। जब मैं शुरू में सात-सात घंटे प्रार्थना करता था तो कभी-कभी घर वाले भी और कभी-कभी होते हैं हमारे, कितना प्रार्थना करेगा तू भाई। और मैं आपको बताऊं, मुझे प्रार्थना करनी नहीं आती थी। प्रार्थना क्या करनी है आपको पता है? जब तक आप शरीर से दूर नहीं होंगे आपको प्रार्थना करनी नहीं आएगी। Praise the Lord. कभी आपने यूसुफ के बारे में सोचा है, जो याकूब का लाडला बेटा था, राहेल का बेटा, और उसे सतरंगा अंग रखा सिलवा के दिया हुआ था सिर्फ उसी को, क्योंकि वो पहलौठा माना जाता था। उसको पहलौठे का खिताब दिया था, अवधि दी थी, वो दिया था, स्टेटस दिया था।
उसको परमेश्वर ने सत्रह साल की उम्र में दर्शन दिया कि चाँद सितारे तेरे सामने झुकेंगे। Hallelujah, praise the Lord. और उसके बाद क्या किया? उसके भाइयों ने उसे बेच दिया। अब सोचिए यूसुफ की दशा, उसके भाइयों ने उसे बेच दिया। जहाँ पर पोतीफर के घर में रहा, उसकी बीवी ने गलत इल्जाम लगाया जो कि उसने नहीं किया था। बारह साल तक जेल में रहा। अब सोचिए किसी के साथ ऐसा हो जाए, अगर आपके संग हो जाए आप कैसे जिएँगे? वो कैसे जी पाया? वो तेरह साल बीस साल तक कैसे जी पाया? क्योंकि वो प्रार्थना करता था लगातार, निरंतर वो प्रार्थना में था, निरंतर परमेश्वर से कनेक्टेड था। Bible में कहीं नहीं लिखा है कि उसने दोष लगाया परमेश्वर पर। उसे याद आई अपने पिता की, उसने दुहाई दी परमेश्वर के संग कि मैं यहाँ पर क्या हूँ, मैं यहाँ पर क्यों आ गया हूँ। Praise the Lord. क्योंकि वो प्रार्थना में था। हालेलुया। कभी आपने सोचा है कि यूसुफ प्रार्थना में क्या माँगता होगा? कैसे वो कनेक्टेड रहा? Hallelujah, praise the Lord. क्या माँगता होगा यूसुफ प्रार्थना में, ताकि परमेश्वर की शक्ति उसे मिलती थी, परमेश्वर का सामर्थ्य उसके जीवन में काम करता था। उस गुलामी के दिवस में, उस गुलामी के जीवन में उसने कुछ नहीं किया। पोतीफर की पत्नी ने उस पर गलत इल्जाम लगाया और उसे जेल में भिजवा दिया। उसने कुछ नहीं किया। बहुत मुश्किल होता है जब आप कुछ ना करें और आपको सजा मिले, लेकिन बहुत मुश्किल है कि आप कुछ ना करें और आपको सजा मिले और उसके बाद भी आप परमेश्वर का धन्यवाद करें। यह है सच्चा मसीही। हम आजकल छोटी-छोटी बातों में दोष लगाते हैं, छोटी-छोटी बातों पे दोष लगाते हैं। हालेलुया। क्या प्रार्थना करता होगा यूसुफ? मैं आपको बताऊँ, यूसुफ प्रार्थना करता था धन्यवाद की।
धन्यवाद पिता कि तुम मुझसे बहुत प्यार करता है। आमीन। धन्यवाद पिता कि मुझे सामर्थ्य दे ताकि मैं तेरी योजनाओं को समझ सकूं। मुझे बुद्धि दे, मुझे समझ दे ताकि मैं तेरे मन को जान सकूं। हे पिता परमेश्वर, मुझे ताकत दे ताकि मैं तेरे अनुसार अपने जीवन को बिता सकूं। आमीन। वो नहीं मांगता होगा कि मैं अपने पिता के पास जाऊं, याकूब के पास। अगर जेल में रहना परमेश्वर तेरी इच्छा है तो धन्यवाद। हेलो, जिन्हें आप अपना समझते हैं, अगर वही आपके खिलाफ हो जाएं, आप रह जाएं, रह पाएंगे? लेकिन यूसुफ ने दिखाया, रहकर दिखाया। यूसुफ की प्रार्थनाएं उसे परमेश्वर से मिलवाती थी। यूसुफ की प्रार्थनाएं उसे परमेश्वर का सामर्थ उसके जीवन में काम करता था। बहुत सी चीजें आपके जीवन में आती हैं, आपके अपने आपके विरुद्ध हो जाते हैं, आपके घर में आपकी इज्जत नहीं होती है, आपके धंधे में आपका दोस्त आपका दुश्मन बन जाता है। बहुत सी चीजें होती हैं, लेकिन हमें इन सब चीजों के बावजूद कैसा, कैसा व्यवहार करना है, कैसा स्वभाव रखना है। मेरा स्वभाव परमेश्वर के सामर्थ को वहन कर सके, उसको ले सके। आसान नहीं है। तब आप परीक्षा में नहीं पड़ेंगे। आप सोचिए, यूसुफ 12 साल तक जेल में क्या, जेल में था। आपने कहीं लिखा है कि वो परीक्षा में था? वो लोगों के लिए आशीष का कारण बन रहा था, वो लोगों की हेल्प कर रहा था। बताइए सर। और देखा हुआ कि यूसुफ को दरोगा ने एक बड़ा कैदी बना दिया था, उसको बना दिया, सबका बॉस बना दिया था। फिरौन के जो खाना बनाने वाले थे, जो प्याऊ थे, जो पिलाने वाले थे, वो भी जेल में आए। यूसुफ ने उनके बारे में बताया कि बताइए क्या बात है। उसने कहा हमने स्वप्न देखा है, ये स्वप्न देखा, ये स्वप्न देखा। यीशु मसीह ने, मैं परमेश्वर से प्रार्थना करता हूं, और परमेश्वर ने उस स्वप्न के बारे में उनको बताया और यूसुफ ने उनको बताया। आमीन। क्यों? क्यों यूसुफ उन पिलान हारे वालों को और खाना बनाने वाले वालों का स्वप्न बता सका? हेलो, क्यों बता सका यूसुफ उन दोनों का स्वप्न, जो फिरौन के खाना बनाने वाला था और फिरौन का पिलाने वाला था, उनका स्वप्न बताया यूसुफ ने? हेलो, हाँ के ना बताया उनका स्वप्न? क्यों बता सका? वो तो संदेह कर सकता था, अरे यार सत्रह साल पहले परमेश्वर ने मुझे स्वप्न में दिखाया था कि चांद सितारे मेरे सामने झुकेंगे और मैं जेल में पड़ा हूं। अगर वो कनेक्टेड नहीं होता तो उसका विश्वास कमजोर होता कि नहीं यार मेरा ही स्वप्न पूरा नहीं हुआ तो मैं इनके बारे में क्या बताऊंगा, हैं? मेरा ही अगर स्वप्न पूरा नहीं हुआ तो इनको क्या बताऊंगा। लेकिन वो जानता था कि यहोवा जिंदा है, क्योंकि वो जानता था कि यहोवा जो कहता है वो करता है। आपकी प्रार्थनाएं आपको परमेश्वर से मिलवाती हैं। आपको पता परमेश्वर के बारे में एक चीज मैं आपको और बताऊं, परमेश्वर आपकी मंजिल के बारे में बताएगा कि आपको क्या मिलने वाला है। परमेश्वर आपको दर्शन देगा, आपको बताएगा कि आपको आप क्या बनने वाले हैं, लेकिन आपको यह नहीं बताएगा कि आप कैसे बनने वाले हैं। परमेश्वर ने यूसुफ को दर्शन दिया कि चांद सितारे तेरे सामने झुकेंगे। अगर परमेश्वर यूसुफ को बता देता कि चांद सितारे तेरे सामने झुकेंगे, उसके पहले तू गुलाम बनेगा, उसके पहले तेरे भाई तुझे बेच देंगे, उसके पहले एक जो औरत होगी तुझ पर व्यभिचार का दोष लगाएगी और तुझे जेल में कर देगी, तब तुझे चांद सितारे तेरे सामने झुकेंगे, तो क्या होता? यूसुफ तैयार होता? आमीन। हेलो, आपको कैसे मिलना है वो नहीं बताता है। आज परमेश्वर ने बताया कि यीशु मसीह आएगा और हमको लेकर जाएगा। कोई ताली नहीं, कुछ नहीं। हेलो, प्रेज द लॉर्ड। कितने विश्वास करते हैं कि यीशु ने बताया कि वो आपको लेकर जाएगा? हालेलुया। लेकिन उसने ये नहीं बताया कि उनके उसके आने तक आपको कैसे जीवन जीना है। बताया है Bible के अनुसार, लेकिन आपको कष्ट भी आएंगे, आपको दुख भी आएंगे। Praise the Lord. अगर आप परमेश्वर के संग कनेक्टेड हैं तो हर दिन आप महसूस करेंगे कि प्रभु आपके साथ है।
आपके जीवन में बीमारियां भी आएंगी, आपके घर में प्रॉब्लम्स भी होगी, आपकी नौकरी भी छूटेगी, आपका धंधा भी बंद होगा। उसका आना अडिग है, वो आएगा। आपका पड़ोसी आपके खिलाफ हो जाएगा, आपकी पत्नी आपका पति आपके खिलाफ हो जाएगा, हो सकता है आपको भूखा रहना पड़ेगा। हेलो, उसका आना निश्चित है। Praise the Lord. अब आपके लिए महत्वपूर्ण क्या है? अब आपके लिए महत्वपूर्ण क्या है? उसका आना या आपका पड़ोसी, उसका आना या आपकी नौकरी। हालेलुया, आमीन। जिस दिन आप उसकी कीमत को समझ जाएंगे, जिस दिन आप महसूस करने लगेंगे, जिस दिन आपको निश्चय हुआ कि सर वो आएगा और मुझे लेकर जाएगा, चाहे नौकरी में मुझे मिले या ना मिले, चाहे धंधा मेरा चले ना चले, चाहे मेरा, मेरा बाप मुझसे मेरा अलग हो जाए, लेकिन मैं उसके साथ जाऊंगा। ये कौन बताएगा आपको? परमेश्वर का सामर्थ। और परमेश्वर का सामर्थ कब बताएगा? जब आप लगातार निरंतर प्रार्थना में होंगे, निरंतर प्रार्थना में होंगे। यिर्मयाह तैंतीस का तीन पढ़िए। निरंतर प्रार्थना। हमें रोज हर दो घंटे के बाद हर पल प्रार्थना में रहिए। आप अपने आप को कनेक्ट करिए। मैं सोते सोते भी प्रार्थना करता हूं, मैं उठते ही अन्य भाषा बोलता हूं। पांच बजे उठता हूं, अन्य भाषा बोलना शुरू करता हूं, प्रार्थना करता हूं, अपनी गलतियों के बारे में मांगता हूं, प्रभु दया कर, तूने मुझे चुना इसलिए धन्यवाद देता हूं। मुझ में कमियां हैं, मुझे बता, अभी भी कमियां हैं, अभी भी मुझे गुस्सा आता है, प्रभु मुझे बता, मुझे पवित्र कर, मुझे अपने स्वभाव के अनुसार बना। रोज मांगिए, क्योंकि आपका स्वभाव ही उसके स्वभाव से मिलेगा। कहीं आपके अंदर घमंड तो नहीं आ रहा है कि कल तक मैं दस हजार रुपए कमाता था, मैं हजार रुपए देता था दशांश में, आज मैं पच्चीस हजार कमाता हूं तो ढाई हजार देता हूं, लाख रुपए कमाता हूं तो दस हजार देता हूं। अरे मैं देता हूं, नहीं, उस दिन आप नीचे आ जाएंगे। जांचिए रोज अपने आप को।
Praise the Lord. कब आप अपने आप को संभालेंगे, कब आप अपने आप को जांचेंगे? जब आपका कनेक्शन प्रभु से रहेगा, जब आपके अंदर होगा कि नहीं मुझे प्रभु चाहिए, मुझे परमेश्वर की उपस्थिति चाहिए। मैं सच कह रहा हूं मेरे भाई, मेरी बहन, आपको जो चाहिए मांगिए, आपके जो सपने हैं देखिए, लेकिन परमेश्वर के संग ईमानदार रहिए। हेलो, दोबारा बोलूं मैं, आप जो चाहते हैं मांगिए, आपके जो सपने हैं देखिए, लेकिन परमेश्वर के संग ईमानदार रहिए। आपका हर सपना प्रभु पूरा करेगा। और अगर आपको परमेश्वर नहीं देगा, जैसे यीशु मसीह को प्याला नहीं दिया, प्रेज़ the Lord. अगर आपको आपकी इच्छा परमेश्वर पूरी नहीं करता है तो धन्यवाद दीजिए कि परमेश्वर तू मेरी, तू मेरी, तू मेरा अच्छा मुझसे ज्यादा जानता है। हालेलुया। तू मुझसे ज्यादा मेरा अच्छा जानता है। और अगर आप किसी चीज को पूरी विनम्रता के संग, दीनता के संग, समर्पण के संग मांगते हैं, विश्वास करिए कि वो आपको मिलेगा। विश्वास करिए, विश्वास करिए, क्यों नहीं मिलेगा? उसके जैसा स्वभाव लाइए, उसके जैसा स्वभाव बनाइए। मैं जो चीज मांग रहा हूं, क्या उसके जैसा स्वभाव मेरे अंदर है? कहीं जो चीज मैं मांग रहा हूं, कहीं वो मेरे स्वभाव को तो नहीं बिगाड़ रही है? मैंने कईयों को देखा है, माफ कीजिएगा, मैंने कईयों को देखा है, मैंने कई ऐसे मसीहों को देखा है कि जिनके पास कुछ नहीं था वो ज्यादा समर्पित थे, लेकिन जैसे ही उनके पास आने लगा उनका समर्पण कम होने लगा, उनका पैसा उनके अंदर घमंड लाने लगा। प्लीज अपने आप को जांचिए। मैं क्यों कह रहा हूं? क्योंकि पवित्र आत्मा मुझे बता रहा है। प्लीज, मुझे कुछ नहीं चाहिए तेरे स्वभाव के अलावा, क्योंकि वही स्वभाव मुझे तुझसे जोड़ता है। अगर आत्मा आपने खो दी और संसार पा भी लिया तो क्या पाया आपने? कुछ भी नहीं पाया। हालेलुया। मुझे अगर परमेश्वर ताजमहल दे दे और वहां जाके मेरी प्रार्थनाएं बंद हो जाएं, नहीं चाहिए, नहीं चाहिए। मेरा पढ़ना बंद हो जाए, मेरा सुसमाचार देना बंद हो जाए, नहीं चाहिए।
मांगिए कि मुझे तू जो कुछ भी दे, लेकिन तेरी उपस्थिति, तेरा समर्पण, तेरे लिए प्यार मेरे दिल में रोज बढ़े। कल तक मैं दस हजार कमाता था, आज अगर मैं बीस हजार कमाता हूं तो जांचिए कि कल तक जो मेरा प्यार था वो आज डबल हुआ है कि नहीं हुआ है। परमेश्वर के संग मेरा प्यार कल टेन परसेंट था, आज ट्वेंटी परसेंट हुआ कि नहीं हुआ है। अगर मेरा प्यार नहीं बढ़ा है और मेरी इनकम बढ़ी है, खतरे में हैं आप, खतरे में हैं आप। यस, खतरे में हैं। निरंतर प्रार्थना। इफिसियों की पत्री में परमेश्वर ने, पौलुस ने बताया है कि जो शैतानी है, हमारा जो मल-, मलयुद्ध है वो शैतान से है। पढ़िए इफिसियों चार का बारह, ए, छह का बारह।
युद्ध लहू और मांस से नहीं, परंतु प्रधानों से और अधिकारियों से और इस संसार के अंधकार के हाकिमों से और उस दुष्ट दुष्टता की आत्मिक सेनाओं से है जो आकाश में है।
आमीन, आमीन। अब ये हमारा मलयुद्ध किससे है? मांस और लहू से नहीं है। हालेलुया। आत्मिक सेनाओं से है, जो अंधकार की आत्मिक सेनाओं से है, जो आकाश में, ठीक है ना। अब इनसे हमें कैसे लड़ना है एक मसीह के रूप में, हमें छह अस्त्र शस्त्र दिए हैं। हालेलुया। तेरह से अठारह पढ़ेंगे हम। ये, ये लाइट बंद कर दे बेटा। तेरह से अठारह, तेरह से अठारह, चौदह से अठारह, चौदह से अठारह, इसलिए सॉरी तेरह, तेरह
इसीलिए सत्य से अपनी कमर कसकर और धार्मिकता की झिलम पहन।
इस no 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 इसलिए परमेश्वर के सारे हथियार बांध लो कि तुम बुरे दिन में सामना कर सको और सब कुछ पूरा करके स्थिर कर सको। Praise the Lord. पौलुस ने हमें वो अस्त्र शस्त्र दिए हैं जिससे कि हम सामना कर सकें, जिससे कि हम परीक्षा में एक रहें, एक मन एक दृष्टिकोण के संग विनम्र रहें, दीनता में रहें, शैतान के हर वार का सामना कर सकें। इसलिए उसने कहा सत्य को कमर से बांधो, धार्मिकता के झिलम को पहनो, विश्वास की ढाल उठाओ, पैरों में, पैरों में सुसमाचार के जूते हो। जल्दी से पढ़ लीजिए इसको,
पढ़ू।
पढ़िए बेटा, जल्दी पढ़िए।
इसीलिए सत्य से अपनी कमर कसकर और धार्मिकता की झिलम पहनकर और पाँव में मेल के सुसमाचार की तैयारी के जूते पहनकर और इन सब के साथ विश्वास की ढाल लेकर स्थिर रहो, जिससे तुम उस दुष्ट के सब जलते हुए तीरों को बुझा सको।
हाँ हाँ हाँ, आमीन, आमीन। सब जलते हुए तीरों को बुझा सको। आमीन। परमेश्वर का सामर्थ आपके अंदर काम करे। अगला,
और उद्धार का टोप और आत्मा की तलवार जो परमेश्वर का वचन है ले लो।
आमीन। अठारहवां,
हर समय और हर प्रकार से आत्मा में प्रार्थना और विनती करते रहो। और
आमीन। हर समय क्या लिखा है, दोबारा पढ़िए।
इसीलिए हर समय और हर प्रकार से आत्मा में प्रार्थना और विनती करते रहो।
हर समय हर प्रकार से आत्मा में प्रार्थना करते रहो और विनती करते रहो। क्या करते रहो?
और इसीलिए जागते रहो कि सब पवित्र लोगों के लिए
एक मिनट, विनती करते रहो। पहला पार्ट पढ़ो, पहला पार्ट
हर समय हर प्रकार से आत्मा में प्रार्थना और विनती करते रहो।
प्रार्थना और विनती करते रहो। कैसी विनती करते रहो? अभी आप यहां विनती का मतलब गलत समझेंगे। विनती करो कि परमेश्वर मेरी पगार बढ़ा दे, विनती करो कि परमेश्वर मेरा धंधा बढ़ जाए, विनती करो कि मेरा मेरा बच्चा बिना पढ़े ही फर्स्ट क्लास आ जाए, विनती करो कि साहब मेरे घर में सुख शांति हो, विनती करो। आप इस चीज की विनती करते हो। वो क्या कहता है? हर पल, हर समय, हर प्रकार से प्रार्थना में विनती करते रहो, आत्मा में विनती करते रहो कि प्रभु तू जानता है कि मैं कहां हूं, तू जानता है कि मेरे अंदर कौन सी कमी है, तू जानता है कि मेरे अंदर क्या स्वभाव नहीं है। मैं महसूस करता हूं परमेश्वर कि मैं अभी भी लालची हूं, मैं महसूस करता हूं कि मैं अभी भी व्यभिचार हूं, किसी औरत को देखकर मेरे अंदर गलत ख्याल आता है, मैं देखता हूं कि मैं अभी भी घमंडी हूं। नहीं परमेश्वर, मुझ में अभी भी स्वार्थ है, मैं अपने बच्चे के लिए ज्यादा सोचता हूं, दूसरे के लिए नहीं सोचता हूं। दयालु पिता, मैं विनती करता हूं मेरे अपने अंदर अपना स्वभाव लेकर आ जा। आमीन। मेरे अंदर वो स्वभाव हो जो तू चाहता है। आपको पता है पवित्र आत्मा के नौ फल क्या हैं? परमेश्वर का स्वभाव, गलातियों पांच का बाईस और तेईस। पवित्र आत्मा के नौ स्वभाव क्या हैं? नौ जो फल हैं वो क्या हैं? आमीन। वो परमेश्वर का स्वभाव है। पवित्र आत्मा क्यों आपके अंदर आया है? ताकि वो स्वभाव आपके अंदर आ सके। दोबारा पढ़िए बेटा जल्दी से।
पर आत्मा का फल प्रेम, आनंद, शांति, धीरज, कृपा, भलाई, विश्वास, नम्रता और संयम है।
आमीन। नौ फल हैं जिसको लेकर आत्मा, परमात्मा, पवित्र आत्मा आपके अंदर है। पवित्र आत्मा आपको चंगाई, आप, आपको चंगाई देने नहीं आया है। पवित्र आत्मा आपको नौकरी देने के लिए नहीं आया है। पवित्र आत्मा का मकसद है कि नौ फल आपके अंदर जीवित हो जाएं। हेलो, आमीन। तो विनती क्या करो कि ये नौ फल मुझ में रहे। हालेलुया। लेकिन आप कहेंगे पर, परमेश्वर मेरा पड़ोसी तो स्वार्थी है, वो मेरे धीरज को क्या समझेगा? मेरा जो अंकल है वो तो व्यभिचारी है, वो मेरी पवित्रता को क्या समझेगा?
मेरा जो कुलीग है वो तो गुस्से वाला है, उसके सामने प्रेम की भाषा कैसे काम आएगी? मैं प्रेम करूंगा तो वो गुस्सा करेगा तो कैसे होगा? आमीन। मेरे भाई, हमें परमेश्वर का स्वभाव लेके बात करनी है। हालेलुया। आपका पड़ोसी के अंदर, आपका कुलीग के अंदर, आपके चाचा मामा ताऊ के अंदर शैतान की आत्मा है, मेरे अंदर प्रभु की आत्मा है। आमीन। हमें स्वर्ग जाना है। मेरा मकसद है कि मेरा परमेश्वर के संग संबंध हर पल रहे। आपको पता है इससे क्या फायदा होगा? अगर हर पल आपका संबंध परमेश्वर के संग रहेगा ना, तो आप अपने प्रॉब्लम्स में जानेंगे कि उसकी योजना क्या है। हालेलुया। मान लीजिए आप कहीं काम करते हैं और आपके जो कुलीग हैं वो आपको प्रेशराइज कर रहे हैं, या आप एक मान लीजिए लड़की हैं, आप गलत फायदा उठाना चाहते हैं, आपके पास आके बैठ के जाएंगे, आपके मुंह में कुछ ना कुछ डालेंगे। परमेश्वर की योजना है, हमें वचन के अनुसार वहां से निकलना है। हालेलुया। जब आप परीक्षा में पढ़ेंगे, अगर आप परमेश्वर से जुड़े हुए हैं, परमेश्वर की योजना आपके लिए क्या है वो आपको बताएगा। जब आप जुड़े रहेंगे हर पल 24 घंटे, आपको पता होगा कि परमेश्वर कैसे आपके जीवन में काम करने वाला है, परमेश्वर कब आपको देने वाला है। हालेलुया, पता होगा। हालेलुया। तो आप सोचिए कि अगर परमेश्वर की योजनाएं आपको पता लग जाए, परमेश्वर का मन आपको पता लग जाए, आपके जीवन में क्या होने वाला है अगर परमेश्वर आपको बताए, इससे बड़ा सामर्थ और क्या है? Bible में लिखा है पहला, पहला पतरस एक का पांच कि परमेश्वर का सामर्थ हमें संभालता है। फर्स्ट पीटर वन का फाइव, परमेश्वर का सामर्थ पढ़े बेटा,
इसी कारण तुम सब प्रकार का यत्न करके अपने विश्वास पर सद्गुण।
परमेश्वर एक का पांच, पतरस, पहला पतरस एक का पांच।
जिनकी रक्षा परमेश्वर की सामर्थ से विश्वास के द्वारा उस उद्धार के लिए जो आने वाले समय में प्रकट होने वाली है, की जाती है।
हालेलुया। Bible क्या कहती है कि हमारी रक्षा परमेश्वर के सामर्थ के द्वारा की जा रही है।
हेलो, आपकी रक्षा, आपकी रक्षा, आपकी रक्षा परमेश्वर के सामर्थ्य के द्वारा इस धरती पर अभी भी की जा रही है। आमीन। अब परमेश्वर का सामर्थ्य आपके लिए जरूरी है, वो या वो परीक्षाओं में जूझना। आमीन। अब परमेश्वर का सामर्थ्य जो आपकी रक्षा कर रहा है धरती पर, वो आपको कैसे पता चलेगा? जब आप प्रार्थना में जुड़े रहेंगे, जब आप परमेश्वर के संग जुड़े रहेंगे, जब जुड़े रहेंगे। आप आते जाते जुड़े रहिए, खाली हैं जुड़े रहिए। कंपनी में सर्विस पे जा रहे हैं, प्रार्थना करके जाइए। वहां पहुंचिए, धन्यवाद की प्रार्थना करिए। पहले प्रभु को स्थान दीजिए। कुछ भी लेने से पहले प्रार्थना करिए, कुछ भी डिसीजन लेने से पहले प्रार्थना करिए। मुझ अपने आप को पूरी तरीके से निछावर करिए। उसको बताइए रोज सुबह कि मैं तेरे बिना कुछ भी नहीं हूं। काम करने से पहले उसको बताइए कि मुझे बुद्धि दे, मुझे कुछ नहीं आता है। मैं 20 साल से समोसे बना रहा हूं, लेकिन आज भी मुझे कुछ नहीं आता है। मेरे हाथों में स्वाद पैदा कर। आमीन। मैं अपने बच्चों को शिक्षा नहीं दे सकता, तू दे। मैं अपने घर को नहीं चला सकता, तू चला। तूने 5 रोटी और 2 मछलियों से 5000 लोगों को खिलाया था, मेरे पास आज 1000 रुपया है और मुझे अपने घर को पालना है, तू बता, तू बता। उसको बताइए कि मैं उसके बिना नहीं चल सकता हूं, आप उसके बिना नहीं चल सकते। फिर आपके अंदर कोई पाप नहीं आएगा। फिर शैतान आपको नहीं अंदर से, अरे यार थोड़ा सा पाप कर लेते हैं यार, ऐसा करेंगे तो जल्दी पैसा आ जाएगा। नहीं, हमको जल्दी पैसा नहीं चाहिए, हमको जल्दी पैसा नहीं चाहिए। लेकिन मैं, क्योंकि मैं आपको बता दूं मेरी बहन, जितनी जल्दी पैसा आएगा ना, उससे डबल आपका पैसा चला जाएगा, उतनी जल्दी। करके देख लीजिए आप, आप करके देख लीजिए, करके देख लीजिए। हमको नहीं चाहिए। हमारे 2 पैसे नुकसान हो जाएं चलेगा, हमें किसी का खाना नहीं है, हमें किसी के पैसे को अपना नहीं कहना है। आज मैं भूखा रह लूंगा चलेगा, चलेगा, चलेगा। करके देखिए।
प्रार्थना करते रहिए। और आपको पता है, अगर आप प्रार्थना नहीं कराएंगे करेंगे तो आपको Bible क्या कहती है? यिर्मयाह 48 का 10। अगर आप प्रार्थना नहीं करते हैं, अगर आप परमेश्वर के वचन को समझकर भी जानकर भी नहीं चलते हैं उस पर, तो आप क्या कहते हैं? पढ़िए बेटा।
शापित है वो जो यहोवा का काम आलस्य से करता है।
शापित है वो, आप श्रापित हैं। अगर आप प्रार्थना के द्वारा संबंध नहीं बना रहे हैं, कोई काम नहीं करना, आपको प्रार्थना कहीं से खरीदनी नहीं, नहीं है। क्या आपको प्रार्थना खरीदनी है? भैया कोई देगा मॉल में दे दो भैया प्रार्थना। आपको प्रार्थना कहीं से नहीं खरीदनी है। आपके पीछे जबान है, आपकी आत्मा को परमेश्वर ने अपनी आत्मा दी है। घुटने टेकिए, प्रार्थना करिए। और जो प्रार्थना में मन नहीं लगाते हैं, Bible उन्हें श्रापित कहती है। फिर आप रोते हैं कि ये काम नहीं हुआ, वो काम नहीं हुआ। मुझसे प्रार्थना मत कराइए, करने वाला वही है, उससे प्रार्थना करिए, आपका रिश्ता बनेगा। हालेलुया। और जब आप प्रार्थना कर लेंगे, याकूब 28 का 9, अय्यूब सॉरी अय्यूब 28 का 9, जिस दिन आपका रिश्ता बन जाएगा, जिस दिन आपका रिश्ता परमेश्वर के संग जुड़ जाएगा, जिस दिन आप उसकी योजनाओं को समझने लगेंगे, जिस दिन आप उसके मन को जानने लगेंगे, जिस दिन आप देखेंगे दर्शन की परमेश्वर मेरे जीवन में क्या करने वाला है, उस दिन वचन क्या कहता है? आइए अय्यूब 28 का 9।
मनुष्य चकमक के पत्थर पर हाथ लगाता और पहाड़ों को जड़ ही से उलट देता है।
हालेलुया। जिस दिन आपका संबंध परमेश्वर से उठ जाएगा, बड़े से बड़े पहाड़ों को आप उलट देंगे। आप छोटी बात करते हैं कि मेरा कर्जा इतना हो गया, मेरा कर्जा इतना हो गया, मुझे ये नहीं मिल रहा, मुझे मैं नहीं मिल रहा। Bible कहती है अगर तू प्रार्थना करने वाला योद्धा है, अगर तू निरंतर प्रार्थना करता है, तो अपनी चट्टानों को, अपने पहाड़ों को, अपनी विपत्तियों को उठा के फेंक देगा। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। प्रार्थना में वो शक्ति है। और मैं आपको बता दूं कि परमेश्वर हर पल आपकी प्रार्थना सुनने के लिए तैयार है। वो ये नहीं कहता कि अभी भी कर, कल कल करना, परसों, अभी नहीं, अभी टाइम नहीं है, अभी टाइम नहीं। कभी कहता है नहीं। प्रार्थना कर, मैं तेरी सुनूंगा। यिर्मयाह 33 का 3 पढ़ा हमने, दोबारा पढ़ो बेटा, यिर्मयाह 33 का 3। प्रार्थना कर।
मुझसे प्रार्थना कर और मैं तेरी सुनकर तुझे।
हेलो, क्या कह रहा है? पहला शब्द क्या है?
मुझसे प्रार्थना कर।
मुझसे प्रार्थना कर। कई लोग जानते तो यीशु को हैं, लेकिन प्रार्थना किसी और से करते हैं।
हमें पता ही नहीं कि हमें किससे प्रार्थना करनी है। जो भी मिल गया, जहां लाइन लगी देखी वहां लग गए घंटा बजाने के लिए। ये लाइन लंबी है यार, यहां से तो कार वाले, कार वाला भी उतरता है यहां से, यहीं लग जाओ, नहीं होगा। मुझसे प्रार्थना कर, उसको जानिए किससे प्रार्थना कर रहे हैं आप। विश्वास करिए कि वो है कौन। वो सर्वशक्तिमान है जिसने आकाश और धरती को बनाया है। आप किसके सामने आ रहे हैं प्रार्थना करने के लिए? जिसने अपने इकलौते पुत्र को आपके लिए बलिदान कर दिया, जो स्वर्ग में बैठा आपका इंतजार कर रहा है। किससे प्रार्थना करने जा रहे हैं आप? प्रार्थना करने से पहले अपने मन को बनाइए कि मैं किससे प्रार्थना करना जा रहा हूं। हालेलुया। मुझसे प्रार्थना कर तो मैं तेरी सुनूंगा और तुझे बड़ी गूढ़, बड़ी बड़ी गूढ़ बातें बताऊंगा जिनको तू नहीं जानता है। हालेलुया, आमीन। आपके जीवन से संबंधित आप नहीं जानते आपकी कौन सी बातें हैं। परमेश्वर आपको बताना चाहता है। परमेश्वर ने आपके लिए कौन कौन सी योजनाएं बनाई हैं आप नहीं जानना चाहते। यिर्मयाह उनतीस से ग्यारह में लिखा हुआ कि यहोवा की वाणी है कि मैंने तेरे लिए अद्भुत योजनाएं बनाई हैं। जो वो जो जो योजनाएं मैंने तुम्हारे लिए बनाई है वो हानि की नहीं है, लाभ की है। क्या आप जानना नहीं चाहते कि वो योजनाएं कौन सी हैं? आज अपने पिता के आप वसीयत चाहते हैं कि पापा क्या लिखा है, पापा मेरे लिए क्या है, मेरे लिए क्या है पापा, ये मेरी बहन भी है, दूसरी बहन भी है, इसको कितना दे रहे हो, ये जानने की कोशिश करते हैं ना, मेरे लिए क्या है, कौन सा रूम मेरे लिए। आप जानना नहीं चाहते कि परमेश्वर ने क्या आपके लिए योजनाएं बनाई हैं? वो कहता है कि मैंने तेरे लिए योजनाएं बनाई हैं, बनाने वाला नहीं हूं, मैं तेरे लिए योजनाएं बना चुका हूं। उस बहन को उठाइए नींद से, उठिए बहन, मैंने तेरे लिए योजनाएं बनाई हैं, इसलिए मुझसे प्रार्थना कर, उससे प्रार्थना कर, वो तेरी सुनकर तुझे बड़ी बड़ी गूढ़ बातें बताएगा। कौन सी बातें बताएगा पता है? पहला कुरिन्थियों दो का नौ, जल्दी पढ़िए, पहला कुरिन्थियों दो का नौ। आप, आपके, आप हिल जाएंगे जिस दिन आप अपने लिए योजनाएं सुनेंगे। आप हिल जाएंगे कि परमेश्वर ने आपके लिए क्या बनाया है। पहला कुरिन्थियों दो का नौ।
परंतु जैसा लिखा है, जो बातें आंख ने नहीं देखी और कान ने नहीं सुनी और जो बातें मनुष्य के चित्त में नहीं चढ़ी, वे ही है जो परमेश्वर ने अपने प्रेम रखने वालों के लिए तैयार किया है।
हाँ, आमीन। जोर से तालियां बजाइए पिता परमेश्वर के लिए, यीशु मसीह के लिए, पवित्र आत्मा के लिए।
आपने सोचा नहीं होगा, आपने देखा नहीं होगा, आपने किसी का घर देखा, अरे यार ये घर अच्छा है, ऐसा ही मेरा घर हो। अरे परमेश्वर इससे बड़ा घर तुझे देना चाहता है। उसके कपड़े अच्छे हैं, मैं भी ऐसे कपड़े पहनूं। अरे तो परमेश्वर के संबंध में रहे, तुझे इससे बड़े कपड़े मिलेंगे। तू सोच नहीं सकती मेरी बच्ची। तो कोशिश करिए, परमेश्वर ने आपके लिए योजनाएं बनाई हैं, उनको जानने की कोशिश करिए। बाहर मत देखिए, बाहर बारिश है। हेलो, हाँ बंद कर दीजिए अगर आपको आ रहा है तो। पतरस ने भी हवाओं को देखा था, गिर गया था। हवाओं को देख मत देखिए। प्रॉब्लम क्या है, आजकल आप हवाओं को पकड़ना चाहते हैं। हाँ, हवाओं को पकड़ना चाहते हैं। ऐसा करूंगा, ऐसा करूंगा, वो दे रहा है लाख रुपए, वो लाख रुपए दे रहा है, अपना लाख लगाऊंगा और लाख दो लाख तो मैं मार्केट से उठा ही लूंगा, हैं, उसके बाद चार लाख हो जाएगा और चार लाख में अपना ये हो जाएगा। और देखो चार लाख अगर आएगा तो अपन उससे लेंगे, ये करेंगे, ये करेंगे, सुबह काम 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 हम, हम काम दिन रात करेंगे, हैं, दिन रात करेंगे। सर आदमी नहीं, अरे आदमी उठा लेंगे यार, ले लेंगे। उसके बाद कम से समझो सेवेंटी फाइव थाउजेंड पर मंथ अपना आएगा, तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड पर मंथ अब हुआ लाख रुपए समझो, तो एक साल का कितना हुआ, बारह लाख। बारह लाख अपना हो जाएगा, चार लाख अपने किए, समझे कि नहीं, और बारह लाख अपने पास आ रहे हैं साल के। सोचो दूसरे साल हम गाड़ी लेंगे। <laughs> पता चला चार महीने के बाद भी चार लाख भी खत्म। हम हवा में हवा को बांधने की कोशिश करते हैं। हवा क्या है आपकी मुट्ठी में? हवा है। मुट्ठी में क्या है? मेरे मुट्ठी में है सर हवा, कुछ नहीं है। मैं उसने जो योजनाएं बनाई हैं उसको जानने के लिए कोशिश करिए। और वो कहता है कि जो मैंने योजनाएं बनाई हैं वो हानि की नहीं है, लाभ की हैं। इसलिए अपने कनेक्शन पे रखिए। मेरा कनेक्शन प्रभु से रहे। मैं ये नहीं कहता हूं कि संसार में अपने, अपने भाई बहन से, पति पत्नी से रिलेशन मत रखिए, रखिए, लेकिन ज्यादा गाढ़ा रिलेशन प्रभु से रखिए।
ऐसा रिश्ता रखिए कि कभी भी उसकी आवाज आप सुन सकें। अपने आप को तैयार रखिए। जैसे एक माँ जब बच्चे को जन्म देती है, चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे वो पहली बार माँ बनी हो, और बच्चा अगर 20 फीट की दूरी पर भी होगा, उसके कान वहीं होंगे। मेरा बच्चा यार, मेरे बच्चा कुछ करवट लिए। वैसा ही हमें प्रभु के लिए करना है। मैं प्रभु की आवाज सुनूं, प्रभु के इशारों को देखने के लिए मेरा हमेशा मैं तैयार रहूं। और इसके लिए तब होगा जब आप लगातार प्रार्थना में बने रहेंगे। कितने लोग विश्वास करते हैं और वादा करते हैं कि आप लगातार प्रार्थना करेंगे आज से? मैं सच बता रहा हूं, यही हाथ मत दिखाइए। मैं अपने कलीसिया के लिए बहुत प्रार्थना करता हूं। मैं आप सबकी उन्नति के लिए बहुत प्रार्थना करता हूं। एक हफ्ते में रो रो कर परमेश्वर से मांगता हूं कि मैं क्या बोलूं अपने भाई बहनों को, ताकि उनको उनका विश्वास बढ़े और उनको उन्नति हो। मैं आपसे सच कह रहा हूं, प्लीज प्रभु से प्रार्थना करिए, कनेक्शन रखिए। हर दो घंटे के बाद, हर एक घंटे के बाद मौका मिले प्रार्थना करिए, प्रार्थना करिए, प्रार्थना करिए। कितने लोग मुझे विश्वास दिलाते हैं कि आज से प्रार्थना करेंगे लगातार? अब उठा रही है हाथ। Praise the Lord. लगातार कितनी भी पढ़ाई हो, कितने भी एग्जाम्स हो, पहले पढ़ाई आपको आपकी बुद्धि परमेश्वर देगा, समझ की बुद्धि परमेश्वर खोलेगा आपकी। अगर आप चाहते हैं आपकी हैंडराइटिंग सही नहीं है, परमेश्वर से प्रार्थना करिए, परमेश्वर आपकी हैंडराइटिंग सही करेगा। लेकिन आपको चाहना चाहिए। Praise the Lord. कितनों ने आशीष पाई? हालेलुया। बोले यीशु मसीह की, यीशु मसीह की, यीशु मसीह की। प्रभु आपसे बहुत प्यार करता है। हालेलुया। ये वचन दूसरों तक भी पहुंचाइए, जितने लोग देख रहे हैं प्लीज प्लीज आप दूसरों तक भी पहुंचाइए, सब्सक्राइब करिए ताकि लोगों को आशीष मिले और आपको आशीष मिले। यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, धन्यवाद। प्रार्थना आपने सुनी कबूल की। आमीन, आमीन, आमीन।